Hello friends, welcome to my channel. चलिए आज बनाते हैं हरा हरा साग। साग का सीज़न शुरू हो गया है और ताज़ा ताज़ा हरा हरा साग आना शुरू हो गया है, तो क्यों ना सीजनल वेजिटेबल का मज़ा लिया जाए। और साग खाना तो फ़ायदेमंद भी बहुत होता है। तो मैंने इसे दो तीन बार पानी में अच्छी तरह से धो लिया है, क्योंकि ये हरे पत्ते होते हैं तो इनमें मिट्टी डस्ट काफ़ी होती है, तो इन्हें अच्छी अच्छी तरह धो लेना चाहिए। अब यहाँ पर मैं एक अदरक का टुकड़ा ले रही हूँ और इसे कद्दूकस कर देते हैं। साग को हम पहले उबालेंगे, जो मैंने धोकर एक कुकर में डाल दिया है। अब ये कद्दूकस करके अदरक भी मैं उसी कुकर में डाल देती हूँ। अब चार पांच हरी मिर्च लेंगे। अगर तीखा खाना ज़्यादा पसंद है तो आप थोड़ी ज़्यादा भी ले सकते हैं। इसे मोटा मोटा काट लेंगे और इसे भी कुकर में साग के साथ ऐसे ही डाल देंगे। कुकर में साग भी डल गया धुलकर, अदरक भी डल गया कद्दूकस करके और मोटी मोटी काट कर हरी मिर्च भी डाल दी। अब बारी है नमक की। एक चम्मच इसमें नमक का डालेंगे और एक गिलास या फिर आधा गिलास पानी का डालकर इसे बंद कर देंगे और इसकी तीन चार विसल्स बजने देंगे। इसकी चार पांच विसल्स बज चुकी हैं। अब मैं इसकी सारी स्टीम निकलने के बाद इसे खोलकर थोड़ा सा हिला देती हूँ और इसे थोड़ी देर के लिए थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देते हैं। साग थोड़ा ठंडा हो चुका है। अब हैंड ग्राइंडर की हेल्प से मैं इसे थोड़ा सा ग्राइंड कर लेती हूँ। ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है, नहीं तो ये चटनी जैसा बन जाएगा। इसे मोटा मोटा ही रखेंगे। अब इसमें थोड़ा सा मक्की का आटा डालेंगे और फिर इसे मिक्स करेंगे।
दो तीन बार हम ऐसे ही करेंगे। थोड़ा सा मक्की का आटा लेंगे और इसमें डालेंगे और फिर इसे मिक्स करेंगे। मक्की का आटा एकदम से हमने इसमें नहीं डालना सारा धीरे धीरे डालना है और मिक्स करना है। मक्की के आटे की क्वांटिटी आप डेढ़ या दो किलो अगर साग ले रहे हैं तो उसमें एक एक मुट्ठी भर के दो या तीन बार डाल सकते हैं। चलिए अब साग को तड़का लगाते हैं। एक कढ़ाई लेंगे और उसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे या फिर देसी घी डालेंगे। अब इसमें छोटा छोटा कटा हुआ लहसुन डालेंगे। लहसुन मैंने छः सात कलियाँ ली हैं और इसे हल्का सा ब्राउन होने देंगे। लहसुन ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसमें छोटे कटे हुए प्याज डालूँगी। यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। इसे भी हम ब्राउन कर लेते हैं। प्याज और लहसुन, ये देखिए दोनों ब्राउन हो चुके हैं। अब मैं इसमें छोटा छोटा कटा हुआ टमाटर डालूँगी और हरी मिर्च डालूँगी। जो मिर्च कम खाते हैं वो इस टाइम पर हरी मिर्च मत डालिएगा, क्योंकि हमने जब साग उबाला था तब भी उसमें हरी मिर्च डाली थी। अब इसमें एक या डेढ़ चम्मच नमक का डालेंगे। नमक हमने पहले भी डाला था साग में, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से देख लीजिएगा। आधा चम्मच हल्दी डाली है मैंने, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। और अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं और थोड़ा सा पका लेते हैं। ये देखिए हमारे टमाटर और ये जो मसाला है वो अच्छी तरह से पक गया है, टमाटर मैश हो चुके हैं। अब हम इसमें जो हमारा साग है वो डाल देते हैं।
अगर आपको साग थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है तो आप इस टाइम पर थोड़ा सा पानी भी डालकर उसे थोड़ा पतला कर सकते हो। है ना कितनी आसान रेसिपी, बनाकर देखिएगा, बहुत ही स्वाद और हेल्दी होता है ये साग और पंजाब की तो ये स्पेशल डिश होती है। makki ki roti और सरसों के गरम गरम साग में देसी घी डालिए और खाइए।
जो भी पंजाबी खाने के शौकीन हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। और मेरी वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा।
कितनी आसान रेसिपी है और बहुत ही बढ़िया, बहुत ही स्वाद बनता है। आप अपने घर पर बनाकर खाइएगा और अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए बाय।